All right, hi guys, welcome back to the channel. फटाफट से डिस्कस करेंगे डी डे स्ट्रैटेजी क्या होगा and this is the only strategy would need. मेरे ख्याल से ये बेस्ट स्ट्रैटेजी होगा हर एक टाइप के पेपर के लिए। पेपर सेक्शनल आ जाए, पेपर आपका जम्बल्ड आ जाए, डजेंट मैटर। ध्यान से सुन लेना, ये वीडियो थोड़ा सा लंबा भी हो सकता है बट इसको थोड़ा सा ध्यान से सुन लेना and then you know you are good to go ahead on a D day. पहली बात, पेपर आपका ढाई घंटे का है। पेपर को ऑलवेज ना ध्यान से देखना, आपको पेपर को चार पार्ट में डिवाइड करना है, ठीक है। पहला एक घंटा, दूसरा एक घंटा, फिर जो तीसरा तुम्हारा जो आधा घंटा आता है उसमें ट्वेंटी मिनट्स एंड बचे हुए एंड के दस मिनट। इस लेवल पे तुमको पेपर को डिवाइड करना है। इसका रीज़न क्यों क्या है, ऐसा क्यों करना है, मैं इवेंचुअली उसके बारे में बात करूंगा। ऑलवेज रिमेंबर, पहला एक घंटा जो होगा वो Game Changer होगा अगर हमें बजाज के लिए जाना है, because पहले एक घंटे में आपके पास साठ मिनट है। साठ मिनट में डिपेंड करता है कि आप कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस लगाते हो। इससे आपको पेपर का डिफिकल्टी लेवल भी पता चलेगा। कैसे, अभी सुनो। पहली बात, अगर आपका पेपर जम्बल्ड आता है या पेपर आपका सेक्शनल आता है, सेक्शनल में आप कोई भी सेक्शन उठा के फोड़ना चालू कर सकते हो। वहाँ पे आपका जो प्लेइंग ग्राउंड होता है वो ज़्यादा स्मूथ होता है आप लोगों के लिए, because अगर मुझे चाहिए मैं वर्बल उठा के फोड़ दूंगा तो मैं पहले मान लो तीस मिनट में, यार वर्बल को करने के लिए कितना टाइम लगता है, अगर मैं आरसी वाला पार्ट छोड़ दूँ और मैं सिर्फ और सिर्फ वर्बल एबिलिटी वाला पार्ट करूँ, सो ऑनेस्टली पंद्रह से बीस मिनट में मैं तकरीबन अगर देखा जाए तो तीस क्वेश्चन निपटा सकता हूँ आराम से, है ना। एंड ऊपर का जो मुझे टाइम मिलेगा उसमें मैं बाकी के क्वेश्चंस लगा सकता हूँ। सो वर्बल एक ऐसा आपका सेक्शन है जो आपका रन रेट ज़्यादा करता है। याद रखना, run rate is very important. दूसरी बात, यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग का सवाल है ही नहीं। सो मान लो एक आध वोकेबलरी का क्वेश्चन आपको दिख गया, या फिर मान लो आपको एक आध फिल इन द ब्लैंक दिख गया, आपने ऑन द स्पॉट उसको मार्क करना है। आपको ये वेट ही नहीं करना है कि मैं इसको एंड में मार्क करूंगा। मार्क फॉर रिव्यू भी नहीं आपको करना है। क्यों नहीं करना है? बिकॉज जो वोकेबलरी का मीनिंग तुझे अभी नहीं याद आता वो एंड में भी याद नहीं आएगा, बिकॉज वो तेरे लिए कंप्लीटली एक ब्लैक होल है। You getting my point? So उसमें तुमको वेट ही नहीं करना है, मार्क करके निकलना है। हाँ, अगर तुझे लगता है कि ये मैंने कहीं तो पढ़ा था, ये मैंने कहीं तो देखा था, I might be able to get this, so आप क्या कर सकते हो, उसको छोड़ सकते हो। बट ये बहुत बड़ा रिस्क होता है and I tell you why. अगर एक आध क्वेश्चन तूने छोड़ा, एक आध वोकेबलरी अगर तूने छोड़ा और तुझे अगर लगेगा कि यार मैं नहीं है कहीं तो पढ़ा है, समझ में नहीं आ रहा, वापस आता हूँ इसके पास, you know what, वो जो एक वर्ड है ना वो तुझे पूरा तेरा डेढ़ दो घंटा हॉन्ट करेगा। सो तू एल आर कर रहा है, तू वर्बल कर रहा है, तू लॉजिक, तू कुछ भी कर, तेरे दिमाग में वो शब्द का मीनिंग क्या है ना वो तुझे हॉन्ट करते रहेगा। इससे अच्छा मार्क करके खत्म कर देना यार, उसको तू कैरी फॉरवर्ड ही मत कर। कास्केडिंग इंपैक्ट हमें चाहिए नहीं है, बिकॉज वो बहुत ट्रबलसम होता है, वो पूरा ढाई घंटा तेरे को पोक करते रहेगा तेरे दिमाग को। So don't do that, fine. So mark it and move ahead. So अगर मेरा पहला एक घंटा, मान लो अगर मेरा पेपर जम्बल्ड आता है, मेरा फोकस यही रहेगा कि मैं पेपर को देखूंगा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। सो मेरा पेपर जम्बल्ड आए या मेरा पेपर सेक्शनल आए, मुझे नहीं फर्क पड़ता, because at the end of the day मैं मेरे पेपर को टॉपिक वाइज ही देखता हूं और आपको टॉपिक वाइज ही देखना है। इसका एडवांटेज ये है, पेपर का पैटर्न कुछ भी हो, बट अगर मुझे पता है कि मुझे क्या टॉपिक फोड़ने हैं, my life is really good. For example, अगर मैं वर्बल एबिलिटी करता हूं, मैं आरसी को नहीं उठाने वाला हूं पहले एक घंटे में, मैं बिल्कुल भी आरसी को हाथ नहीं लगाऊंगा। मेरा फंडा ये होगा कि मेरा रन रेट ज़्यादा है, इसका मतलब पहले 60 मिनट में मुझे कम से कम 70 टू 75 क्वेश्चंस लगाने हैं किसी भी हालत में, इंक्लूडिंग श्योर शॉट तुक्का। सर श्योर शॉट तुक्का और गेस्टिमेशन का फर्क क्या होता है? गेस्टिमेशन का मतलब है थोड़ा दिमाग लगा के मैं आंसर मार्क करूंगा। श्योर शॉट तुक्का मतलब एक सेकेंड एंड मैंने तुक्का वहां पे मार दिया, मतलब मुझे वो आता ही नहीं है एब्सोल्युटली, बट मुझे 200 क्वेश्चन भी लगाने हैं, इसलिए मैं वो तुक्का वहां पे लगाऊंगा। फाइन, आगे चलते हैं। सो नाउ 60 मिनट्स में मुझे 75 करने हैं। सो मैं कहाँ कहाँ से लेके आऊंगा? अगर पेपर सेक्शनल आया, जंबल्ड आया, डजेंट मैटर, मैं पहला ग्रामर उठाऊंगा, उसके बाद मैं वोकैबुलरी उठाऊंगा, उसके बाद मैं क्लोज टेस्ट उठाऊंगा। क्यों? बिकॉज ये करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ये स्कोरिंग होता है, इसमें मार्क्स बनते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। फिल इन द ब्लैंक वगैरह आप कर सकते हो। सीईटी का जो वर्बल होता है वो इतना फार्ड लेवल पे नहीं आता, वो ईजी लेवल पे आता है, आप उसको कर सकते हो। उसके बाद मैं क्रिटिकल रीजनिंग पे ज़्यादा फोकस करूंगा। क्यों? बिकॉज क्रिटिकल रीजनिंग एक ऐसा एरिया है जहां पे वो डिसाइड होता है कि भाई तू 99 क्रॉस करेगा या तो 99 के नीचे चलने वाला है। क्रिटिकल रीजनिंग के तुम्हारे 20 से 25 क्वेश्चन आएंगे, ये आपको बहुत मैटर करते हैं। कैसे? देखो, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट अगर हम देखेंगे विजुअल अच्छा कर लेते हैं, लॉजिक अच्छा कर लेते हैं, क्वांट्स अच्छा कर लेते हैं। अगर आपने यहाँ पे देखा होगा मैंने क्वांट्स यहाँ पे लिखा नहीं है, है ना। आप देखो मैंने verbal ability, critical reasoning, visual reasoning, logical reasoning लिखा है, मैंने क्वांट्स भी नहीं लिखा, मैंने आरसी भी नहीं लिखा, उसका रीजन भी मैं बाद में बताऊंगा। सो, बहुत सारे बच्चे logic, visual, verbal ability, quants, DI कर लेते हैं, मोस्ट ऑफ द इंजीनियर्स भी कर लेते हैं। गेम कहाँ चेंज होता है? मैक्सिमम बच्चे इंजीनियर्स हो या नॉन इंजीनियर्स हो, they struggle with critical reasoning, they struggle with verbal ability. So यहां पे तुम्हारा स्कोर अगर बढ़ेगा तो बाकी जो बच्चा लोग कर रहे हैं वो तो आप कर ही लोगे, पर आपको एक एडवांटेज मिलता है कि बाकी लोगों ने सवा सौ क्वेश्चन लगाया, मैंने ऊपर का ज्यादा मान लो 50 क्वेश्चन और लगाया, मेरा जेन्युइन Attempt 170 175 हुआ, जो बजाज के लिए काफी है। सो, ये चीज तुमको जानना जरूरी है कि यार अगर मैं, बिकॉज कंपटीशन परसेंटाइल लेवल पे है, परसेंटेज लेवल पे नहीं है, तेरा कंपेरिजन किसी और के साथ हो रहा है। सो, बहुत बार क्या होता है, बच्चा लोग क्रिटिकल रीजनिंग Attempt करता है पर गलत करता है। सो, याद रखना तुम्हारा वो जो डेल्टा है जहां पे तुम पब्लिक को छोड़ के आगे चले जाते हो रेस में, वो ये टॉपिक से आप आगे चले जाते हो, नंबर वन। नंबर टू, ये टॉपिक डुएबल है, इजी है। अजम्पशन, मेरे पूरा वर्क, मैं जितना मैंने रूल्स आपको काम का बोला है पूरा का पूरा वर्क करेगा आपके लिए। मैं, मैं बेट करता हूँ यार इस चीज़ के ऊपर। आप कोई भी एग्जाम ले लो, आप जैट ले लो, स्नैप ले लो, एनमैट ले लो, सीमैट सीटी ले लो, मेरे जो रूल्स है क्रिटिकल रीजनिंग के वो कभी भी आपको धोखा नहीं देने वाले हैं। You getting my point? Assumption में रूल ऑफ नेगेशन वर्क करता है, आर्ग्यूमेंट में फंडा वर्क करता है, कोर्स ऑफ एक्शन के 17 रूल्स है वो काम कर रहे हैं, पिछले 7-8 साल से बच्चों के लिए काम कर रहे हैं और वो हर साल करेंगे। कॉज एंड इफेक्ट्स के भी रूल मैंने आपको बताए हैं। सो हर एक रूल आपके लिए काम करेगा, बस क्रिटिकल रीजनिंग को फोड़ दो, मजा आ जाएगा, वर्बल एबिलिटी, और ये कम समय में होने वाले हैं, इसलिए आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। सो, मैंने क्या करा, पहले 60 मिनट मैंने पकड़ के रखा, 60 मिनट में जो भी मुझे आया टक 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 मैंने उड़ाया, मैंने अपना रन रेट बढ़ाया। 60 minute is your T twenty.
ठीक है, अगला वाला 60 मिनट विच इज अगला वाला 1 घंटा आपका ये वनडे मैच होगा। इसमें तुम्हें क्या करना है, इसमें तुम्हें वो क्वेश्चन उठाने हैं जो तुम्हें 2 या 2.5 मिनट लगाएंगे सॉल्व करने के लिए। सो यहाँ पे तुम्हारा डीआई आएगा, यहाँ पे तुम्हारा क्वांट्स आएगा। दूसरी बात, जब मैं लॉजिकल रीजनिंग के बारे में बात करूं, 1 घंटे में पजल्स मत करना। अगर जेन्युइनली तुम्हें जमनालाल बजाज चाहिए, पजल्स मत करना। पजल्स करोगे तो जमनालाल बजाज जाओगे। ये जो फंडा है इसने बहुत सारे लोगों का करियर खराब कर दिया है। If you want to try you can try it. और आपने ये Mocks में भी देखा होगा, आप एक बार पजल में अटक गए तो तुम अटक ही गए। देखो पजल ना एक एडिक्शन है, बिकॉज पजल में सबसे ज्यादा ईगो बच्चों का होता है। You getting my point? एक बार तूने पजल चालू किया, there is no way out, there is no way out. तुम घुसोगे उसमें और तुम वहां पे ही रहोगे एंड तुम ये सोचोगे ये सॉल्व क्यों नहीं हो रहा। एंड पजल में ना थोड़ी लत लग जाती है, इसका मतलब थोड़ा टाइम और फिर निकलेगा, थोड़ा टाइम और फिर निकलेगा। ये करते रहोगे, सीटी निकल जाएगा, साल भी निकल जाएगा। ये बकवास एडवाइस बिल्कुल फॉलो मत करना। पजल 1 घंटे के बाद करना। तुझे पजल करना है ना, कुछ बच्चों को बड़ा मजा आता है पजल करने के लिए, मतलब वो डेस्परेट होते हैं पजल के लिए, तो तू कर लेना, तू सेकंड आवर में कर ले puzzle. You getting my point? That is, this is called as smart move. तो जितना भी बच्चा लोग जाता है ना बजाज में, उनको पूछना, वो कभी भी पेपर को दिल से नहीं लगाते हैं। वो ऑलवेज ये सोचते हैं कि मेरा स्कोर कहाँ बनेगा। So first 1 hour run rate up T twenty, second 1 hour take only those questions जो दो ढाई मिनट में आएंगे। सर एक पजल था, मुझे लगा वो दो ढाई मिनट में निकलेगा, उड़ा दे। क्वांट्स दो ढाई मिनट में निकलेगा, उड़ा दे। डीआई का एक सेट दो ढाई मिनट में निकलेगा, उड़ा दे। कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं उठाओगे जो आपको स्टक करेगा या फिर आपको वो अटकाएगा। उसमें इनपुट आउटपुट भी आया, उसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी आया। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन लूप है, पढ़ो फिर क्वेश्चन पढ़ो फिर ऑप्शन पढ़ो फिर आरसी फिर क्वेश्चन फिर option. Now that's a very bad strategy. So second hour में what you should be picking up is you should take up a DI, एक या दो सेट, क्वांट्स के arithmetic, straight formula oriented question मिलेंगे ही मिलेंगे सर, उसमें लोड ही नहीं है, इसको उड़ा दो। अब देखो 60 और 60, 120 मिनट का आपका पेपर हो गया। अब थोड़ा अगर आप कैलकुलेशन करोगे, 120 मिनट में अगर आप देखोगे, आपने 60 क्वेश्चन जो थे 60 मिनट के, वहां पे आपने 70 का Attempt करा, और नेक्स्ट वाला एक घंटा में 60 मिनट में मान लो अगर आपने 60 क्वेश्चन भी कर लिया, अगर आप लगने ओवरऑल 50 क्वेश्चन भी कर लिए, तो भी अगर आप देखोगे 120 मिनट में आपका ओवरऑल Attempt 130 135 होगा with a decent accuracy. I am not saying कि आपका एक्यूरेसी बहुत हाई लेवल पे जाएगा, बट एक डिसेंट एक्यूरेसी। और जो फिर आपका 2.5 घंटा ऊपर का जो आपका 30 मिनट्स बचा, उसमें फिर आपको क्या करना है, आपको वही क्वेश्चन करने हैं 20 मिनट्स में जो 5 6 7 मिनट लेंगे, बट 100% तुम्हें एक्यूरेसी देंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं यहाँ पे बात करूंगा, सर पेपर ईजी है या डिफिकल्ट है ये कैसे पता चलेगा? ये यहाँ पे ही तुमको पता चलता है। पहले एक घंटे में पेपर जम्बल्ड आए या पेपर सेक्शन वाइज आए, तुझे अगर ब्रेक लगने लगा, तुझे अगर लगा कि नहीं यार क्वेश्चंस छूट नहीं रहे हैं, 60 मिनट में सिर्फ 60 क्वेश्चन बने हैं, मतलब पेपर का डिफिकल्टी लेवल थोड़ा बड़ा है।
समझा? पहले 60 मिनट में अगर तेरे 80 या 85 क्वेश्चंस बन गए है ना, तो पेपर तुम्हारा डुएबल लेवल पे है। बच्चे 90 क्वेश्चन भी लगाते हैं एक्चुअली। अगर तुम्हारा सीईटी नॉर्मल लेवल पे आता है, 2010 लेवल का अगर आता है, एकदम प्रॉपर सीईटी लेवल आता है, तो 60 मिनट में तुम 90 क्वेश्चन भी लगा लोगे, because it gets that easy actually. And मैं अगर सीईटी में बात करूँ, हर साल का रिकॉर्ड है, 100 क्वेश्चन ईजी आती ही आती है, there is no doubt about it. I tell you something जो आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। सीईटी का पेपर का कॉम्बिनेशन कैसे होता है। 100 क्वेश्चन एकदम डुएबल, 50 क्वेश्चन एकदम मीडियम लेवल पे आते हैं जो तुझे तीन, साढ़े तीन, चार मिनट लगाएंगे। It will play with your mind, वो तुम्हारे दिमाग से खेलेंगे। एंड याद रखना, 25 क्वेश्चन ऐसा होता है जो तुमको एक्चुअली पेपर से बाहर निकाल के फेंकेगा, मतलब दैट डिसाइड्स कि तुम्हारा जेबी है कि नहीं है। ये 25 क्वेश्चन जो है ना, वो टॉपर को भी प्रॉब्लमेटिक होते हैं। सो इसको आपको एक तो तुक्का मारना है या फिर इसको आपको छोड़ना है। और जो 25 क्वेश्चन बचते हैं, ये दोनों जो है ना, कौन से वाले 20-25 क्वेश्चन तुझे निकालने हैं, छोड़ने हैं, यहाँ पे ही तुम्हारा पूरा गेम है। बिकॉज 100 से लेके 150 क्वेश्चन अगर तुम देखोगे आप कर पाओगे। लाइक एवरेज बच्चा 80 से 100 क्वेश्चन कर लेता है, एक 99 परसेंटाइलर 150 तक Attempt मारता है। बजाज के लिए ऊपर का 25 क्वेश्चन बहुत मायने रखता है। तो अगर तू गलत क्वेश्चन 25 लेके बैठा तो you are out of the game, but अगर तूने सही 25 क्वेश्चन उठाया so you are in the game, you are crossing 99.95 percentile plus plus. How do you decide that? That is decided on level of difficulty. वो 25 क्वेश्चन कौन से हैं वो तुझे छोड़ने हैं। फॉर एग्जाम्पल सर एक पजल था, फ्लोर वाला पजल, देखते ही पता चला ये ले डूबेगा, छोड़ दिया। एक ब्लड, एक ब्लड वाला क्वेश्चन उठा लिया, एक आरसी उठा लिया। सो याद रखना तुम्हारा 120 मिनट में ideal attempt should be 150। But ये कब होता है? जब पेपर इजी आता है। ब्रेक लगने लगा तुझे, मतलब तेरे लिए पेपर डिफिकल्ट है। 120 मिनट में 120 125 भी तेरा Attempt होगा, you should be fine. Okay, now last के 20 मिनट्स में वही क्वेश्चन कर जो 100% एक्यूरेसी देंगे। तुक्का मत मारना, तुक्का पहला एक घंटा और दूसरा एक घंटे में, पहले 2 घंटे में तुक्के वही मारो जो तुमको जिंदगी में कभी नहीं आने वाले, और ऐसे क्वेश्चन तुम्हें दिखेंगे। ये 20 मिनट में तुक्का नहीं मारोगे, 20 मिनट में आप वही क्वेश्चंस लोगे जो 100% एक्यूरेसी देंगे। और लास्ट के 10 मिनट में अगर 170 का Attempt है, 180 का Attempt है, बचा 20 क्वेश्चन, बचा 25 क्वेश्चन, बचा 30 क्वेश्चन, जितना बचा तुक्का मार खत्म कर दे। 200 का 200 तेरा Attempt हो गया। बड़े स्मार्टली तूने वही क्वेश्चन उठाए जो तेरा स्कोर बढ़ाने वाले हैं। देखो यहाँ पे कहीं पे भी मैंने ये नहीं बोला है कि तुम पहले ये करो, बाद में ये करो, बाद में ये करो। क्यों नहीं बोला है? बिकॉज पेपर का डिफिकल्टी लेवल पेपर देखने के बाद पता चलता है, समझा? अब मैं थोड़ा और बताऊंगा। विजुअल रीजनिंग, विजुअल रीजनिंग जब आप अटैक करोगे, मेक श्योर आप सीरीज वाले क्वेश्चन अटैक करोगे, बिकॉज सीरीज वाले क्वेश्चन ईजी होते हैं फाइंड आउट करना। तो पांच चार बॉक्सेस होते हैं, पांचवा ढूंढना होता है मेरे ख्याल से, वो ढूंढते आप बैठोगे तो आपको मिल जाएगा। बीच वाला ढूंढने में कभी कभी दिक्कतें आती है, वाटर इमेज, मिरर इमेज कभी कभी प्रॉब्लम देते हैं। सो ये वाले वो क्वेश्चन है जो आपका स्कोर बढ़ाएंगे। सो मेरा जो इंपॉर्टेंट जो लिस्ट, लिस्ट ऑफ टॉपिक्स है वो ये है, यहाँ पे तुम्हारा स्कोर बनेगा और यार ये सौ के ऊपर आराम से तुम्हें ले जाएगा। सो भले आप एक एवरेज बच्चे हो, आपको सौ मार्क्स ही चाहिए, आप ढाई घंटे में सौ मार्क्स भी आराम से ले सकते हो, there is no doubt about it. Now let's talk about twenty five forty strategy. बहुत सारे बच्चों ने, देखो मैंने सीईटी पे ज़्यादा वीडियोस बनाई नहीं है ऑनेस्टली, बट बहुत सारे बच्चों ने जो जिसने भी ये वीडियो देखा ट्वेंटी फाइव फोर्टी वाला, उन्होंने डीएम करे हैं INSTAGRAM पे, WhatsApp पे कि सर ये सबसे बेस्ट स्ट्रैटेजी है। ट्वेंटी फाइव फोर्टी में क्या है, पहले पच्चीस मिनट पकड़ और चालीस क्वेश्चन को Attempt कर। और ये क्यों बेस्ट है, अब मैं इसको एंड में क्यों बता रहा हूँ, because ये मेरा स्ट्रैटेजी है जो शायद से आप यूज़ करना पसंद करोगे या फिर प्रॉब्लम आप कोई और स्ट्रैटेजी कर रहे हो। इसमें क्या होगा, आप बकेट बाय बकेट चलोगे। पहले पच्चीस मिनट में मेरे चालीस क्वेश्चन हो गए, बराबर। तो चालीस क्वेश्चन जब तुम देखोगे, जो आता है वो मार्क कर लिया, जो डिफिकल्टी है वो छोड़ दिया, जो बिल्कुल नहीं आएगा उसको तुक्का मार के आगे चले गए। नाउ अंडरस्टैंड दिस, पच्चीस मिनट में जब मैं पेपर को डिवाइड करता हूं, पहले एक घंटे में मेरे पास दो बकेट आते हैं, इसका मतलब पच्चीस पच्चीस के दो बकेट आते हैं, और पचास मिनट में मैं अस्सी क्वेश्चन देखने की कोशिश कर रहा हूं। समझ रहे हैं, twenty five twenty five, fifty minutes में अस्सी क्वेश्चन, पचास मिनट में अस्सी क्वेश्चन, ऊपर का जो दस मिनट है उसमें और पंद्रह क्वेश्चन, मतलब साठ मिनट में मैं कम से कम नब्बे से लेके नाइंटी फाइव क्वेश्चंस देख सकता हूं और मुझे पेपर का डिफिकल्टी लेवल एक घंटे में पता चलेगा। ये चीज है ट्वेंटी फाइव फोर्टी का जो बेस्ट है। सो, पहला बकेट पच्चीस में फोर्टी, सर फोर्टी का फोर्टी निकल गया, क्योंकि पहला वाला जो जंबल था या सेक्शन था वो मेरे लिए ईजी था। दूसरा बकेट, सर इस वाले पच्चीस में फोर्टी नहीं निकले, इस वाले पच्चीस में पच्चीस ही निकले, पांच तुक्के मार दिए, दस एंड में रख दिए। ना देखो कितना स्मूथली तुम्हारा पेपर हो रहा है। ऐसे तुम्हारे छह बकेट बनने वाले हैं, पच्चीस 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 के छह बकेट बनेंगे। लास्ट वाला जो तुम्हारा बकेट होगा, सो आप क्या करोगे, twenty five twenty five twenty five twenty five, right, and then again twenty five twenty five. So तुम्हारा छह बकेट में आप पूरा का पूरा पेपर देख लोगे, रादर पांच बकेट में आप पूरा का पूरा पेपर देखोगे। सो आप सवा सौ मिनट में दो सौ क्वेश्चन देख लोगे और एंड में जो आपके पच्चीस मिनट बैठेंगे तब आप सोचोगे कि अच्छा अब मेरे पास पच्चीस मिनट है, अब मैं क्या करूं, तो मैं बीस मिनट लगाऊंगा कहाँ पे, जो क्वेश्चन मुझे आते हैं पाँच छः मिनट वाले वहाँ पे मैं करूँगा, एंड के पाँच मिनट में मैं तुक्का मारूंगा। अब आप बोलोगे सर कंफ्यूजन हो रहा है, ऊपर आपने बोला दस मिनट में तुक्का मारो, नीचे आप बोल रहे पाँच मिनट में तुक्का मारो। ये रीज़न ऐसा है, ये दोनों अलग अलग स्ट्रैटेजी है। अगर आपने मुझे पहले से फॉलो करा है, अगर आपने ट्वेंटी फाइव फोर्टी करा है, सो ऊपर वाला जो चीज़ मैंने बोला मैं उसको ट्वेंटी फाइव फोर्टी में ऐड करके अब आपको बताना बता रहा हूँ। सो इस तरीके से आपको करना है, सिंपल सी बात है। कुछ बच्चे हैं जो थर्टी फोर्टी लगाते हैं, थर्टी फोर्टी का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज पता है क्या है, एंड में तेरे पास टाइम नहीं बचेगा।
एंड में तेरे पास टाइम नहीं बचेगा। और थर्टी मिनट्स में तो फोर्टी क्वेश्चन देखेगा, तो जब तेरा डेढ़ घंटा खत्म होगा तब तो दो सौ क्वेश्चन देख के तेरा काम हो जाएगा। तो उसके बाद तो तुझे टाइम ही नहीं मिला ना, तो उस स्ट्रैटेजी का फायदा ही क्या? बिकॉज यहाँ पे डेढ़ सौ मिनट खत्म हुआ, यहाँ पे दो सौ मिनट क्वेश्चन तेरा खत्म हो गया। ट्वेंटी फोर्टी में वो नहीं होता। ट्वेंटी फोर्टी में सवा सौ मिनट में तो दो सौ क्वेश्चन देख लेता है, एट एंड वाले पच्चीस मिनट में तो गेम चेंज कर सकता है, मैक्सिमम एक्यूरेसी रख सकता है। प्लस ट्वेंटी बाई फोर्टी में अगर तू देखेगा तुझे ये पता चलता है कि पेपर का डिफिकल्टी लेवल क्या है, बिकॉज तू कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश कर रहा है, तो तुझे जेन्युइनली पता चलता है पेपर डुएबल है कि नहीं है। अगर तेरे ज़्यादा शॉट्स लगे टक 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 टक, if you hitting six on every ball, it means वो चालीस क्वेश्चन का जो बकेट था वो तेरे लिए ईजी था। तो तुझे पता चलता है तू कहाँ पे स्कोर बना रहा है, कहाँ पे स्कोर गवा रहा है। उसमें भी चालीस क्वेश्चन का जो बकेट है उसमें तू ये टॉपिक अगर लेके फोड़ना चालू करेगा तो तू साठ मिनट में नब्बे क्वेश्चन आराम से कर लेगा। There is no doubt about it. अगर आपने ये Mocks में लगाया होगा तो ये डी डे पे आपको मजा आ जाएगा, मतलब ये आपको डेफिनेटली काम आएगा। लास्ट ईयर जो मेरा 99.99 और 99.98 जो बंदा है वो करंटली सिटिंग इनसाइड जमनालाल बजाज 25 and 40। This is the strategy that work for them, मक्खन के जैसा। फिर पेपर इजी है, डिफिकल्ट है, डजंट मैटर। अंडरस्टूड? ठीक है, I hope this was helpful. आप मेरे बाकी की वीडियोस भी देखो, आप डालो यूट्यूब पे C2C mentor 2540 CET strategy, आपको मिल जाएगा। विजुअल रीजनिंग की जो फ्री वाली वीडियो है वो देख लेना, क्रिटिकल रीजनिंग की जो फ्री वाली वीडियो है वो देख लेना। पेपर डुएबल होगा। देखो सिंपल सी बात है, एक्सपेक्टेड पेपर क्या होता है ये सब बकवास चीज़ें हैं। अगर आप एक अच्छे स्टूडेंट हो, अगर आपने ज़िंदगी में कभी ढंग से पढ़ाई करी है, आपको ये पता होगा कि एक्सपेक्टेड पेपर बकवास होता है, ऐसा कुछ नहीं होता। जब तुम डी डे पे बैठते हो ना गाइज, तब पेपर का लेवल क्या है वो तुम्हें पता चलता है, उसके पहले पता नहीं चलता। याद रखना, जेबी जाना is not that difficult. 99.99, 99.97 लाना इज़ नॉट दैट डिफिकल्ट. बस एक ही चीज़ है जो तुम्हें अपने दिमाग में रखनी है और ये है तुम्हारा स्ट्रैटेजी, स्ट्रैटेजी एंड स्ट्रैटेजी। सबसे अच्छी बात सीईटी की ये है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आप सेफ हो, आप चांसेस ले सकते हो। बट 200 क्वेश्चन देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। दूसरी बात, कुछ बच्चे इस भ्रम में रहते हैं, ये हमारे टाइम में भी आता था, हमारे टाइम पे भी हमें ऐसा ज्ञान दिया जाता था जो एक्चुअल में झूठ बोला जाता है कि एंड एंड वाले तुम्हारे क्वेश्चन ईजी आते हैं। ये सबसे बड़ा बकवास है। जो भी बोलता है ना, मैं तो चैलेंज करता हूँ, प्रूव करके दिखाओ। इट इज़ एब्सोल्युटली नॉनसेंस, ऐसा कभी नहीं होता। So please do not start your paper from two hundred question और hundred and ninety ninth question, please don't do that. This is an absolute nonsense. किसी भी टॉपर के साथ अगर बात करोगे, जो बच्चों को पढ़ाई से प्यार है, वो कहेंगे भाई ये सब चीज़ें नहीं होती है, पेपर प्रॉपरली डिवाइड होता है तुम्हारा 200 के 200, ठीक है। सो डू नॉट फॉल और डू नॉट डू एनीथिंग जो तुम्हें रिग्रेट कराएगा कि शिट यार ये मैंने गलत ट्राई किया। Please don't do that. Number 1 से चालू करेंगे, 200 तक जाएंगे, पूरा पेपर देखेंगे, अपनी स्ट्रॉन्ग एरिया पे आप खेलोगे, जहां पे डाउट है क्वेश्चन छोड़ोगे, हाथ नहीं लगाओगे। इतना अगर तुमने कर लिया ना, life is good, trust me. Now आज क्या करना है, आज चिल मारना है, या पढ़ाई करनी है। मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, आज महाशिवरात्रि है, पहली बात मंदिर जाना है ना, भोले बाबा के दर्शन करके आना, बहुत बड़ा दिन है आज, ट्रस्ट मी बहुत बड़ा दिन है, ठीक है। करना क्या है आज, एक पैसिव मॉक लगाओ, ठीक है, एक है ना पैसिव मॉक लगाओ। पैसिव मॉक का मतलब क्या है, आप क्या करो, आप शाम में आप अपना एक मॉक ओपन करो C2C Mentors का, कुछ मत करना, उस मॉक को जज मत करना, बस ये देखना है 25 मिनट में 40 क्वेश्चन मैं देख रहा हूँ, सॉल्व नहीं करना, बैठना है 25 मिनट में मैं कौन से 40 क्वेश्चन करूंगा, बस तुझे खुद को वो पूछना है। You just have to focus on your decision making कि ये क्वेश्चन मैं उठाऊंगा, ये क्वेश्चन में मैं नहीं उठाऊंगा। और एंड में तुझे ये देखना है कि जो भी क्वेश्चन मैंने कहा कि मैं उठाऊंगा वो कितने सही मेरा डिसीजन था, क्या वो जेन्युइनली सही थे या उसमें से कुछ ऐसा हुआ मैंने ईगो पे ले लिया, अरे ये पजल ये तो मक्खन है मेरे लिए, but it turn out to be very difficult. मतलब कहीं ना कहीं तेरा ईगो तुझे प्रॉब्लम दे रहा है, कहीं ना कहीं तेरा सोचने का तरीका तुझे प्रॉब्लम दे रहा है। तो ये घर पे बैठ के सॉल्व कर। ये अगर तूने एग्जाम के डी डे पे अगर तूने ये करा तो तेरे को प्रॉब्लम हो सकता है। I hope आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ। This is the best strategy, this is the only one of the most practical strategy जो तुम्हारे लिए काम आएगा अगर तुमने इसको सही ढंग से अप्लाई किया तो, है ना। मेरी स्ट्रैटेजीज अगर कोई बच्चा अप्लाई करता है, मैं 1000% लिख के देता हूँ, वो कभी भी एग्जाम में गलत नहीं जा सकता। और अगर आपने दिल से मेहनत करी है, अगर आपने पढ़ाई अच्छी की है, मैं लिख के देता हूँ ये स्ट्रैटेजी आपको कम से कम 150 के ऊपर का स्कोर आराम से दे सकता है। बस इसको इंप्लीमेंट तुमको करना आना चाहिए। तुम्हारा जो इमोशनल इंबैलेंस होता है, हर एक का होता है, there is no doubt about that, but एक स्मार्ट बच्चे को पता है कि मेरा इमोशनल इंबैलेंस होने वाला है, ये क्वेश्चन मेरे को ले डूबेगा, मैं छोड़ूंगा, बस इतना ही गेम है सर। आपने कैट दिया, आपने जैट दिया, आपने स्नैप दिया, आपने एनमैट दिया, बहुत सारे एग्जाम आप दे चुके हो, आप होशियार हो, आप स्मार्ट हो। हर एक एग्जाम में आपकी प्रेपरेशन कम नहीं थी, हर एक एग्जाम में आपका जो इमोशनल बैलेंस था, जो इमोशनल क्वोशंट ईक्यू जो मैं कहता हूं, उसने गड़बड़ी कर दी। So preparation wise you are good, आपको पता है क्या आता है, ये सब आपको भी पता है, ये टॉपिक्स आने वाले हैं, but that EQ is where you lack. अगर आपने वो कंट्रोल कर लिया सर जी, आप 150 आराम से क्रॉस कर रहे हो, लिख लो, 150 टच तो करोगे ही करोगे आप, एज इन 150 का Attempt तो तुम्हारा होगा ही होगा एक अच्छे एक्यूरेसी के साथ। और अगर थोड़ा मॉक वगैरह दिया है, थोड़ा बहुत पढ़ाई वढ़ाई करा है, सो 170 प्लस आपका Attempt पक्का आने वाला है, there is no doubt about that. ये हर साल प्रूव हुआ है। सो गाइज आज चिल मारना है तो मारो, टेम्पल चले जाओ, है ना, पैसिव मॉक लगाओ, बिंदास, ये करना ही करना है। एंड कल अपना जो भी एडमिट कार्ड वगैरह वगैरह जो भी है वो सब ढंग से लेके जाना। I am more confident about this, but again तुमने अगर कोई पहली स्ट्रैटेजी यूज करी है, 25-40 नहीं करनी है, चलेगा, प्रॉब्लम नहीं है। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक वाला फंडा देख लो, EQ वाला फंडा देख लो, डिफिकल्टी लेवल कैसे गॉच करते हैं वो देख लेना, and I think you should be fine. ठीक है, जाते जाते अगर मेरे वीडियो से हेल्प हुआ होगा तो कमेंट करके जरूर जाना कि sir videos have been helpful, 2540 मैंने देखा है, मुझे पता है। एंड जब भी तुम्हारा सीईटी का पेपर होगा मैं डेली बेसिस पे आपको उसका एनालिसिस भी दे दूंगा। So guys last but not the least, channel को सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है। I had to go somewhere for important work, but मैंने कहा कि नहीं यार मैं पहले वीडियो बनाऊंगा उसके बाद ही मैं निकलूंगा। So guys on that note, thank you so very much for watching this video. Paper में जाना है, फाड़ के पेपर आना है, you know everything, you know the best of the best strategies. बस पेपर के दिन पे इंप्लीमेंटेशन पे फोकस करो एंड तुम्हारा काम बन जाएगा। That's it from my side guys, take care, bye bye.